गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स जैसे कि अभी हमने एक्सरसाइज 4.2 उसके सारे क्वेश्चन मैंने आपको करवा दिए। लास्ट के दो क्वेश्चन है वो आप खुद करेंगे। 13 14 वो आप खुद ट्राई करेंगे। और उसके कुछ एग्जांपल्स हैं, वो भी आपने करने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, छोड़ेगा कोई नहीं, सब ज़रूर ट्राई करना। हो जाएँगे ईजिली हो जाएँगे। आज हम बात करेंगे एरिया ऑफ़ ट्राइंगल की। Area of triangle by determinant method. देखो ये हम टेंथ में करते थे ना, area of triangle one by two, x one, x minus x two, कुछ ऐसे करके था ना, एक एरिया ऑफ़ ट्राइंगल आता था आपका कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में। बट ये वहाँ पे कुछ अलग था, यहाँ पे हमारा डिटर्मिनेंट तरीके से जब एरिया निकालेंगे ना वो अलग होगा। इलेवंथ में भी हमने ये एरिया ऑफ़ ट्राइंगल का फॉर्मूला स्ट्रेट लाइंस में वहाँ पे भी पढ़ा, लेकिन वो वाला यूज नहीं करेंगे, हम करेंगे area of triangle by determinant method. और इसी के रिलेटेड आपकी एक्सरसाइज 4.3 भी है। तो सबसे पहले देखना है यहाँ पे क्या लिखा है मैंने, area of triangle ABC with vertices. Vertices क्या है, ए बी सी, और उनके कोऑर्डिनेट्स क्या है। वर्टिसेस होते हैं ये पॉइंट्स जहां पे दो वर्टेक्स आपके मीट करते हैं, और कोऑर्डिनेट्स होते हैं इनके ये points x one y one, x two y two, x three y three. और मैंने आपको बोला है कि ऑर्डर पर ऑलवेज एक्स वाई करके लिखते हैं, कोई एक्स वन एक्स टू नहीं करना, गलत हो जाएगा वो। तो यहाँ पे देखो कैसे करेंगे इसका, area of triangle is equal to one by two, ये ऊपर से लिख रहा हूं मैं, ये एरिया, ये area of triangle one by two, x one y one, x two y two, x three y three, और ये फॉर्मूला हमारा वन वन वन। जो हमारा थर्ड इसका कोऑर्डिनेट होगा ना, उसकी हर सबकी जगह हम क्या यूज करेंगे, वन वन वन। देखो x one y one, x two y two, x three y three, बाकी तो कोऑर्डिनेट्स लिखा है, ये एंड में क्या पुट कर दिया मैंने खुद, वन वन वन। और इसका मेरे को क्या निकालना होता है आगे, डिटर्मिनेंट। और एरिया आपको पता है area is always positive, area positive quantity होती है, कभी भी किसी भी चीज का एरिया नेगेटिव तो होता नहीं है। और जब भी हमें कभी एरिया गिवन होगा ना, तो हम वहां पे बोथ पॉजिटिव और नेगेटिव वैल्यूज लेंगे, क्योंकि स्क्वायर का मतलब क्या होता है, बेसिकली हम एरिया पता है किसमें लेते हैं, मॉडुलस में। मॉड, मॉड आपको पता ना क्या होता है, माइनस को क्या कर देता है वो, पॉजिटिव, ठीक है। ये हमने इलेवंथ में भी पढ़ा था मॉड फंक्शन। तो बेसिकली मॉड होता क्या है, मॉड जब रिमूव होता है तो वहां लग जाता है प्लस माइनस, तो इसलिए एरिया होता है वो भी हमेशा मॉड के बीच में ही आता है, मॉडुलस फंक्शन के बीच में। तो तभी हम एरिया जब भी गिवन होगा, अगर मान लो किसी का एरिया है फोर स्क्वायर यूनिट्स, तो उसको मैं कैसे लिखूंगा, प्लस माइनस फोर। तो इसी वजह से जब भी मेरे को एरिया गिवन होगा तो मैं प्लस माइनस अपने से लगाऊंगा। और area of triangle formed by three, जब भी थ्री कोलिनियर पॉइंट्स लेंगे उनका एरिया ऑलवेज क्या लेंगे, जीरो। और सबसे पहले बात है कोलिनियर पॉइंट्स होते ही हैं, ये आपको पहले भी बताया हुआ, पता भी होगा, टेंथ से पढ़ते आ रहे हैं, सेवन्थ नाइन्थ से, एट्थ में, नाइन्थ में, सेवन्थ में, स्टार्टिंग से बचपन से पढ़ते आ रहे हो, ध्यान नहीं दिया हो तो फिर से सुन लो।
कोलिनियर पॉइंट्स होते हैं वो जो एक स्ट्रेट लाइन पर लाई करते हैं। एक ही लाइन पे तीन पॉइंट्स जब लाई करेंगे उनको बोलेंगे कोलिनियर पॉइंट्स। और जब एक पॉइंट पे, एक लाइन पे तीन पॉइंट्स कोलिनियर ये हो गए तो यहाँ पर ट्राइंगल कैसे बन सकता है? बन ही नहीं सकता। तो ट्राइंगल हमेशा बनता है थ्री नॉन कोलिनियर पॉइंट्स से। तो कोलिनियर पॉइंट्स है तो कोलिनियर पॉइंट्स हो तो एरिया ऑफ ट्राइंगल क्या हो जाएगा? जीरो। तो चलो जरा देखें एक्सरसाइज 4.3 का पहला question, find area of triangle. तीन पार्ट से एक मैं करवा रहा हूं, दो आप खुद करेंगे। एरिया ऑफ ट्राइंगल देखो इसके कोऑर्डिनेट्स हैं one zero six zero four three और एंड में मैंने वन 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 किया वन बाई टू, तो एक्सपेंडिंग बाई रो वन ये करके ये आपका आ गया answer. That's all. Question number two very important question है, बहुत बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। देखना है क्या, शो that points are, ये वर्टिसेस ऑफ ट्राइंगल है और इनके कोऑर्डिनेट्स अंदर से, और ये प्रूव करना हमें ये है पॉइंट्स कोलिनियर। कोलिनियर प्रूव करने का मतलब है हमें एरिया ऑफ ट्राइंगल चाहिए जीरो। तो सबसे पहले मैंने वही जो करेंगे फॉर्मूला वन बाई टू, इसके कोऑर्डिनेट ए बी सी, फिर B plus C, C plus A, A plus B as it is one one one. तो मैं यार एक काम करूंगा, इसको अगर मैं चाहूँ ना सीधा एक्सपैंड भी कर सकता था, यहाँ पे प्लस माइनस प्लस एक्सपैंड करता, थोड़ा मल्टीप्लिकेशन थोड़ी लंबी हो जाती। तो हमें एक रूल पता ना डिटर्मिनेंट में हमें था प्रॉपर्टी थर्ड, जब भी हाँ हम क्या करेंगे, जब हम दो कॉलम या दो रो सेम कर देंगे तो एरिया ऑफ ट्राइंगल, उसका एरिया ऑफ क्या हो जाएगा, जीरो, डिटर्मिनेंट जीरो हो जाएगा, वो तो हमें पता ना प्रॉपर्टी थर्ड। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, या तो कोई दो रो या दो कॉलम क्या कर दूंगा जीरो। तो सबसे पहले इसके लिए मैं क्या कर देता हूँ, कॉलम टू में कॉलम वन ऐड कर देता हूँ। ये लो ऐड किया, ए बी, ये आ गया A B C, A plus B plus C, A plus B, A plus B, सारा सेम। तो यहाँ से मैंने क्या कर दिया, कॉलम टू से कॉमन बाहर आ गया, टू नीचे, तो वन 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 रह गया। तो कॉलम टू और कॉलम थ्री आर आइडेंटिकल, तो therefore value of determinant zero. ये आ गई ना प्रॉपर्टी थर्ड। प्रॉपर्टी थर्ड थी ना कि जब भी किसी whenever any two rows or column of a determinant are equal then value of that determinant is zero. तो बस यही कर दिया। तो इसी के बेसिस पे आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड भी हो गया। तो इसका question number third, fourth, fifth, तीन क्वेश्चन है वो आपको कल करवा दूंगा, ठीक है।